Hello everyone, welcome to IAS point. आज हम लोग यहाँ पे अपना देखने वाले हैं, जैसा कि आपको स्लाइड में दिख भी रहा होगा, जो हमारा है शेड्यूल्स, ठीक है। तो अभी हमने कॉन्स्टिट्यूशन के दो तीन चैप्टर कंप्लीट किए हैं, यानी कि लक्ष्मीकांत का जो सिक्स एडिशन है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है कि हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, सिक्स एडिशन की बात कर रहे हैं। यहाँ पे फाइव एडिशन जिसके पास भी हो वो मतलब थोड़ा सा ये है कि <laughs> उसको पढ़े, बट थोड़ा इसमें चेंज हुआ है तो इसको साथ साथ देखते जाएं, ठीक है। हालांकि ये इंग्लिश मीडियम में है, बट मैं आपको हिंदी में पढ़ाऊंगी, बिल्कुल आपको कंफ्यूज नहीं होना है। और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है कि आपको अपनी जो भी रफ कॉपी लेके बैठना है जब भी आप मेरी क्लास ले रहे हो, ठीक है। और ये क्यों मैं बोल रही हूँ, क्योंकि मैं जितना भी बताती जाऊँगी वो आपके हर एक एग्जाम के लिए, चाहे आपका UPSC का हो, चाहे स्टेट पीसीएस का हो, या अदर जितने भी एग्जाम है, हर एक एग्जाम के लिए आपके लिए इम्पॉर्टेंट है ये सेशन, और इसलिए आपको ये लिखना है, ठीक है। बिना लिखे, क्योंकि क्या होता है ना कि आप वीडियो को बार बार नहीं देख सकते हो, लेकिन हाँ एक बार यदि आपने आ, सुनते सुनते लिख भी लिया तो आपका टाइम भी बच जाएगा, और आपका जब भी रिवाइज करने का टाइम आएगा तो आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी कि आप कहाँ से रिवाइज करें, कहाँ से रिवाइज करें, तो आपके नोट्स होंगे तो आप रिवाइज कर लेंगे, ठीक है। तो इसको आपको रिवाइज करना है। एंड आपको यहाँ पे एक और काम करना है, फटाफट थोड़ा सा इतना सा काम कर दिया करिए कि वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर कर दिया करिए, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि क्या चीज़ें हैं और मतलब शेड्यूल्स जो हैं तो इनमें कितने हैं और किस तरीके से इनमें क्या-क्या बातें कही गई हैं, तो इनको देखते हैं। तो आप लोग यहाँ पे देखिए क्या है <clears throat> कि जो शेड्यूल्स की यदि हम बात करते हैं, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में ये आपको पता है कि जब हमने छब्बीस नवंबर, सॉरी उनतीस लिख गए, यहाँ पे क्या है छब्बीस नवंबर, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, ये दिन कब का है, जबकि हम यहाँ पे छब्बीस नवंबर का भी संविधान दिवस के रूप में भी हमने मनाया था। यहाँ पे संविधान सबसे पहली बार पढ़ा गया था, ठीक है। और लागू हालांकि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हुआ था, लेकिन संविधान बन के तैयार हो गया था कब, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, जब आपकी प्रियम्बल क्या होती है यहाँ पे पेश की जाती है, ठीक है। तो इसमें बात की गई थी हमारे संविधान में, आपने पढ़ा, मैंने ही पढ़ाया था आपको कि कितनी मूल संविधान की यदि बात करें तो वहाँ पे कितने हमारे भाग थे, कितनी अनुसूचियाँ थी और कितने इसमें आर्टिकल्स रखे गए थे। तो आर्टिकल्स की यदि हम बात करते हैं तो यहाँ पे थ्री नाइन्टी फाइव, उसके बाद यदि हम बात करें कि ये कितने पार्ट में था तो ये पार्ट में था आपका ट्वेंटी टू, और उसके बाद इसमें बात करें कि इसमें शेड्यूल कितनी थी या कि यहाँ पे अनुसूचियाँ कितनी थी, तो आपकी कितनी थी, एट थी। ये हमने बात की मूल संविधान की छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक की घटना ये है कि यानी कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास तक आप मान सकते हैं कि वहाँ पे इतने और इतने इतने, ठीक है, इनका आपको रेशियो याद रखना।
उसके बाद अपडेट हुआ, यहाँ पे अपडेट दैट मीन्स की अमेंडमेंट हुआ, ठीक है, संशोधन हुए और लगातार देखिए संविधान लागू हुआ। संविधान लागू होने के जस्ट एक साल बाद ही, यानी कि 1950 में हम क्या करते हैं, संविधान को लागू करते हैं। उसके बाद उन्नीस सौ इक्यावन में ही पहला संविधान संशोधन कर दिया जाता है। अभी तक 104 संविधान संशोधन हो चुके हैं, इनको भी पढ़ेंगे, बिल्कुल आपको कंफ्यूज नहीं होना है और टेंशन भी नहीं लेना, ठीक है। सारी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी यहाँ पे। तो बस इतना मोटा मोटा याद रखिए कि अभी तक संविधान में 104 संविधान संशोधन हो चुके हैं। और अनुसूचियाँ कितनी उसमें ऐड की गई थी, पहला जो संविधान संशोधन हुआ था इक्यावन में हुआ था, ठीक है, और उसमें नौवीं अनुसूची ऐड की गई थी। तो वर्तमान समय में बात करूं तो यहाँ पे 470 प्लस आपके हो चुके हैं आर्टिकल, उसके बाद 25 हो चुके हैं आपके पार्ट यानी कि भाग, और उसके बाद आपकी कितनी हो चुकी हैं, 12 हो चुकी हैं आपकी अनुसूचियां या शेड्यूल जिसकी बात आप करते हो, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना। देखिए अब आते हैं, इधर उधर की बातें ना करते हुए अपने शेड्यूल्स में सीधे आते हैं कि जो बारह हैं उनमें से क्या-क्या बातें कही गई हैं। तो देखो पहला, जो पहला शेड्यूल से आपको लिखते कैसे जाना है, या तो आप जैसे ये चार्ट आपको दिख रहा है ऐसे ही लिख लीजिए, या तो इस तरह आप कंफर्टेबल नहीं है तो सीधे आपको क्या लिखना है, पहला अनुसूची या कि पहली अनुसूची, हिंदी इंग्लिश जिसमें भी आप लिखना चाहें, पहली अनुसूची, और उसमें आप क्या लिखेंगे, यहाँ पे सीधे ऐसे हेडिंग डैश करके नीचे से लिखते जाएंगे। उसके बाद लास्ट जब इस ये खत्म होगा दूसरी अनुसूची आएगी, दूसरी अनुसूची के बारे में लिखना है, ठीक है, जैसे भी आपको लगे, लेकिन हाँ आपको लिखना ज़रूर है। तो देखिए यहाँ पे क्या हुआ था, जो फर्स्ट शेड्यूल की यदि हम बात करते हैं कि पहले जो हमारा क्या था कि अनुसूची थी उसमें क्या बात की गई थी, तो यहाँ पे क्या बात की गई थी, name of the state and their territorial जो जुरिडिक्शंस थे उनके बारे में बात की गई थी। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ आपका, जो हमारी संविधान में अनुसूचियां थी उनमें से सीधे सीधे ये बात की गई थी कि राज्यों के नाम एवं उनके न्यायिक क्षेत्र। तो पहली अनुसूची में क्या बात की गई, राज्यों के नाम और उनके न्यायिक क्षेत्र, यानी कि जैसे देखो आर्टिकल वन से फोर तक ही इसके अंडर में आता है शेड्यूल के। देखिए पार्ट में आर्टिकल आते हैं लेकिन इनमें भी कुछ आर्टिकल्स मेंशन है, उनको आपको याद रखना, सारे नहीं बट कुछ आर्टिकल हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जो स्टेट के नाम की बात आती है, तो जैसे यदि मैं बात करूँ कि सबसे पहला स्टेट का मतलब कि जो स्टेट बना था वो कौन सा बना था, तो आपको सबको पता, बच्चे बच्चे को पता कि पहला स्टेट उन्नीस सौ तिरपन में जो बनाया गया था वो भाषा के आधार पर बना था, और कौन था, आंध्र प्रदेश था, ठीक है। कब बनाया गया, उन्नीस सौ तिरपन, जिसको ना पता हो वो लिखते भी जाएंगे। तो उन्नीस सौ तिरपन में जो पहला स्टेट बनता है भाषा के आधार पर बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, उससे तेलंगाना से ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है ये आपके पहले शेड्यूल का, ठीक है, कि यहाँ पे क्या किया गया था कि इसके क्षेत्र में परिवर्तन किया गया था। अभी आर्टिकल जो आपका शेड्यूल थ्री है उसमें भी आप देखोगे, यहाँ पे जब इसके क्षेत्र में क्या किया जाता है, परिवर्तन किया जाता है, इसके नाम में परिवर्तन किया जाता है, ये सारी चीज़ें कहाँ पे आती हैं, आपके अनुसूची एक में बात की गई है, ठीक है। यानी कि क्या बात किया गया है कि राज्यों के नाम और उनके न्यायिक क्षेत्र कितने हैं, किसको कितना मिलेगा। तो अभी दो जून की घटना है, दो जून उन्नीस जो आपका 2014 है, ठीक है। यहाँ पे एक अलग राज्य बनता है तेलंगाना, किससे अलग होके बनता है ये, आंध्र प्रदेश से अलग होके बनता है। तो ये किस अनुसूची में आएगा, आपसे यही क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि ये जो स्टेट बना वो किस अनुसूची में आएगा। क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछ सकता है, ठीक है। आपको पूरा ये कॉन्सेप्ट समझना है कि क्वेश्चन मान लीजिए ऐसा पूछ लिया कि राज्यों का नाम के नाम में परिवर्तन या न्यायिक क्षेत्र में परिवर्तन किस अनुसूची में बात की गई है, या तो आपको पूछ लेगा कि दो जून 2014 को जिस <clears throat> तेलंगाना का फॉर्मेशन हुआ वो किस अनुसूची के तहत हुआ था, कैसे भी बन सकता है, ठीक है। तो आपको याद रखना, आपको पता है छत्तीसगढ़ से जो एमपी से छत्तीसगढ़ अलग हुआ, बिहार से झारखंड अलग हुआ, यूपी से उत्तराखंड अलग हुआ, तो इन सब के लिए कहाँ पे मतलब कि किस अनुसूची के तहत किया गया होगा, किस आर्टिकल के तहत किया गया होगा, तो आपको आर्टिकल भी पता होना चाहिए कि आर्टिकल वन है, ठीक है। हालाँकि मैं इसके बाद जस्ट आर्टिकल ही पढ़ाने वाली हूँ आपको, तो यहाँ पे आर्टिकल भी पता है, ठीक है। तो भारत आर्टिकल एक क्या कहता है, भारत राज्यों का संघ है यहाँ पे, और आर्टिकल जो दो और तीन आपके ये जो कहते हैं ना कि राज्यों के क्षेत्र और नाम में परिवर्तन, तो उनके तहत ये परिवर्तन किए जाते हैं। अब इसके बाद आता है कि इसमें कुछ और चीज़ें की जाती हैं, यानी कि यहाँ पे जो और चीज़ में क्या है, संघ क्षेत्र यानी कि आपकी यूनियन टेरिटरी जो है यूटी है, उसमें भी यहाँ पे परिवर्तन वगैरह की जो भी बातें आती हैं, यानी कि संघ राज्य क्षेत्रों के नाम और उनकी सीमाएँ, ये बात करता है कौन सा अनुसूची एक, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आ चुका होगा। एग्जाम्पल के लिए आप याद रखिएगा कि उन्नीस सौ तिरपन में जो बना आंध्र प्रदेश पहला राज्य, इसी किसके आधार पे बना था, इसी अनुसूची के आधार पे बना था, ठीक है, इसको याद रखना आपको। अब आता है यहाँ पे सेकंड जो शेड्यूल्स था, अभी हम पढ़ रहे हैं मूल संविधान में ही बात की गई थी, ठीक है। तो जो सेकंड हमारा क्या आता है, शेड्यूल आता है, दैट मीन्स कि द्वितीय अनुसूची जो आती है उसमें क्या-क्या बातें की जाती है। तो यहाँ पे सबसे पहले है ना, आपको रट्टा ना मारना हो तो सबसे अच्छा तरीका है कि आप याद रखिए कि जितने भी संवैधानिक पद है, संवैधानिक पद दैट मीन्स जो भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल जो यहाँ पे पद होते हैं उनके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल पद, पद का मतलब कैसे, आप ये समझिए कि जिनका आर्टिकल यानी कि पर्टिकुलर जिनके लिए आर्टिकल डिफाइन किया गया हो, जैसे राष्ट्रपति, तो राष्ट्रपति की नियुक्ति होगी, राष्ट्रपति का कार्यकाल, राष्ट्रपति की शपथ, राष्ट्रपति के जो भी वेतन भत्ते, उन सब के लिए क्या किया गया, आर्टिकल डिफाइन किया गया। उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्र के लिए, राष्ट्रपति के लिए भी आर्टिकल डिफाइन किए गए। जितने भी, यानी कि सीधे से मतलब है कि जितने भी संवैधानिक पद है, चाहे वो कैग हो, चाहे वो निर्वाचन आयोग हो, चाहे कोई भी हो, जिनके लिए पर्टिकुलर आर्टिकल हमारे डिफाइन है, आप पढ़ते हो, वो सारे के सारे यहाँ पे इस अनुसूची के अंतर्गत आने वाले हैं। और इस अनुसूची में क्या है कि इनके बात की गई है कि जो वेतन और इन व्यक्तियों की उपलब्धियाँ क्या-क्या हैं उनके बारे में हमारी अनुसूची दो बताती है, ठीक है। तो इसमें क्या बात करनी है, अब देखिए कि अलग-अलग लिखा गया है, खैर मैंने संवैधानिक पद आपको ओवरऑल बता दिया, लेकिन यहाँ पे जैसे है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हो गए, गवर्नर्स ऑफ स्टेट हो गए, यानी कि स्टेट के गवर्नर आपके देश के राष्ट्रपति हो गए, उसके बाद स्पीकर एंड डिप्टी स्पीकर। तो ये बात आपको याद रखनी है कि जो लोकसभा है, ठीक है, लोकसभा में आपके स्पीकर होते हैं और डिप्टी स्पीकर होते हैं, लेकिन वहीं पे जो विधानसभा होती है, सॉरी राज्यसभा होती है, वहाँ पे चेयरमैन होते हैं और डिप्टी चेयरमैन होते हैं। हालाँकि काम वही रहता है, जैसे यहाँ पे अध्यक्ष काम करते हैं और उपाध्यक्ष काम करते हैं, वैसे ही जो राज्यसभा है वहाँ पे भी करते हैं, ठीक है, लेकिन थोड़ा उनका केस अलग-अलग है। तो यहाँ पे इनको क्या कहा जाता है, तो इनको सभापति कहा जाता है, इनको अध्यक्ष कहा जाता है। ये बात आप याद रखिएगा, ठीक है, कि राज्यसभा के जो अध्यक्ष होते हैं उन्हें सभापति कहा जाता है, और सभापति को अलग से नॉमिनेट या अलग से इलेक्शन नहीं होता है। जो आपके देश के उपराष्ट्रपति होते हैं वही क्या होते हैं, राज्यसभा के सभापति होते हैं। ये बात कई बार क्वेश्चन में, मतलब कि ये क्वेश्चन कई बार बना है कि जो उपराष्ट्रपति होते हैं वो राज्यसभा के सभापति के रूप में काम करते हैं, या उनको वेतन भत्ता किस आधार पे दिया जाता है। तो आपको ये याद रखना है कि उपराष्ट्रपति को उपराष्ट्रपति का कुछ भी नहीं मिलता है, ना तो वेतन मिलता है, ना भत्ता मिलता है, ना और भी कोई सुविधाएँ नहीं मिलती हैं, ठीक है। वो किसके रूप में मिलती है, राज्य सभा के सभापति के रूप में उनको वेतन भत्ता सारी चीज़ें मिलती हैं। तो इसको थोड़ा सा याद रखिएगा, क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि राज्यसभा का भी आपने देख लिया, जो भी स्पीकर और डिप्टी सॉरी चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन है। उसके बाद आपके आते हैं स्पीकर एंड डिप्टी स्पीकर, आपके लेजिस्लेटिव असेंबली के हो गए, दैट मीन्स विधानसभा, ठीक है। ये विधानसभा कहाँ होती है, राज्यों में होती है, ठीक है। राज्यसभा अलग है, संसद के अंग है, उसके बाद विधानसभा, विधानसभा आपकी अलग है, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि जैसे सेंटर पे देखिए, सेंटर में क्या होगा, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट भी मैं आपको समझा दूँ कि सेंटर में क्या हो गया आपका, यहाँ पे आता है हमारा राज्यसभा हो गया, सॉरी लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति आते हैं, ठीक है। उसी तरीके से आपके स्टेट में, यानी कि राज्य की बात करें हम तो वहाँ पे कौन-कौन आएगा, स्टेट की यदि हम देखते हैं तो यहाँ पे आते हैं विधानसभा, विधान परिषद और गवर्नर, ठीक है, यानी कि जो वहाँ के गवर्नर होते हैं और गवर्नर बात करें राज्यपाल। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, और जब भी आप पढ़ेंगे ना देखिएगा कुछ बहुत सारी चीज़ें इनमें कॉमन मिलेगी, जैसे विधानसभा, लोकसभा में, राज्यसभा और विधान परिषद में, राष्ट्रपति और गवर्नर में काफ़ी चीज़ें कॉमन मिलेगी आपको, ठीक है। तो यहाँ पे इसको थोड़ा सा याद रखना है कि राज्य के लिए क्या है, सेंटर के लिए क्या है।
यहाँ पे क्या बात की गई है कि विधानसभा में भी, जैसे हमने पढ़ा कि लोकसभा में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर है, विधानसभा में भी स्पीकर और डिप्टी स्पीकर होंगे। विधान परिषद विधान परिषद जो स्टेट लागू करना चाहते हैं करते हैं, नहीं करना चाहते नहीं करते, वो स्टेट पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो अभी तक छः सात स्टेट में ही हमारे यहाँ विधान परिषद है। और आज का होमवर्क है आपका, आज का क्या अभी बताना है कि हमारे यहाँ पे किन किन मतलब कि राज्यों में विधानसभा उनका नाम लिखना है, ठीक है। काउंट नंबरिंग नहीं बताना किन किन राज्यों में है, क्योंकि एक राज्य का भी आ, उसको यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है, तो वहाँ पे अभी आपको बताना है कि है कि नहीं है, वो थोड़ा सा ठीक है। विधानसभा नहीं, विधान परिषद की बात कर रही हूँ मैं, तो यदि विधानसभा बोल दी हूँ तो नहीं, विधान परिषद, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपकी लेजिस्लेटिव असेंबली तो ठीक है, उसके बाद लेजिस्लेटिव काउंसिल की भी बात की गई। और यहाँ पे आप देखिए क्या होता है कि जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, जितने भी जज होते हैं ना वो, ठीक है। उसके बाद आपका क्या हो गया कि हाई कोर्ट के भी जज यहाँ पे आपके आएंगे, और आपके जो सीएजी हैं यानी कि कंप्ट्रोलर, कंप्ट्रोलर जो एंड ऑडिटर जनरल है वो कौन है, सीएजी, कैग। तो इनके बारे में कहाँ पे बात की गई, अनुसूची दो, और ये क्या कहती है, इनके वेतन भत्ते उपलब्धियों के बारे में बात करती है, ठीक है। तो सारे सौ बात की एक बात कहें तो जितने भी संवैधानिक पद हैं उनके वेतन भत्तों की बात कहाँ पे की जाती है, अनुसूची दो में। संवैधानिक पद का मतलब आपको समझ में आ चुका है कि ये सारे चीज सारे होंगे, ठीक है। अब आता है अनुसूची तीन। अनुसूची तीन में आप देखोगे यहाँ पे देखिए जो आर्टिकल्स लिखे हुए हैं, तो इतने मतलब अभी हम आर्टिकल पढ़ेंगे तो वो सारी चीज़ें हम कवर कर लेंगे, तो इसको आप ये मत सोचिए कि क्या है कैसे, ठीक है, यहाँ पे बिल्कुल नहीं। हाँ, कुछ आर्टिकल हैं जैसे राष्ट्रपति से रिलेटेड हो गया, इस मतलब गवर्नर से रिलेटेड, स्पीकर से रिलेटेड, तो वो यहाँ पे मेंशन किए गए, पूरे पूरे आर्टिकल नहीं है, हम बाद में देख लेंगे। अब यहाँ पे आता है आपकी जो अनुसूची है तीसरी, और तीसरी अनुसूची में क्या बात करता है, बहुत यहाँ पे इम्पोर्टेंट बात है जो हमारी थर्ड यहाँ पे शेड्यूल की बात की गई है। इसमें क्या होता है कि विभिन्न उम्मीदवारों द्वारा ली जाने वाली शपथ या प्रतिज्ञान के प्रारूप दिए गए हैं, ठीक है। और ये उम्मीदवार कौन हो सकते हैं, यानी कि जितने भी अ, हमारे यहाँ पे फॉर्म्स ऑफ द ओथ्स और अफर्मेशन, यानी कि देखिए क्या होता है जो शपथ और प्रतिज्ञान, इसमें क्या बात की गई, शपथ और प्रतिज्ञान की बात की गई है, ठीक है। तो दूसरे में हमने क्या देखा, इसको बिल्कुल रिकॉल करते जाइएगा आप लोग, रिवीजन बहुत ज़्यादा जरूरी है। दूसरे में हमने क्या देखा, पहला तो था कि वहाँ पे राज्य के नाम क्षेत्र सीमा में परिवर्तन, दूसरा आता है आपका कि शपथ और इसमें क्या सॉरी वेतन भत्ते की बात की गई थी। लेकिन तीसरे में क्या आता है कि वही व्यक्ति जो वेतन भत्ता पा रहे हैं उनका शपथ वगैरह कराया जाएगा ना, उनको पोस्टें दी जाती है कि आप किस मिनिस्ट्री के हो, किस क्या क्या, वो सारी चीज़ें होती है ना, चाहे इलेक्टेड हो नॉमिनेटेड हो जो भी हो, तो संवैधानिक पद में वही लोग आते हैं।
आपको ये भी पता है, एक डीएम के लिए कोई भी आर्टिकल डिफाइन नहीं किया गया है। तो संवैधानिक पद कार्यपालिका में भी आपकी कई तरीके मतलब कि उसमें नौकरशाह वगैरह आता है, लेकिन हाँ उसके लिए पर्टिकुलर आर्टिकल की बात करो आप तो एक डीएम के लिए नहीं आएगा, ठीक है, लेकिन एक पीएम के लिए आर्टिकल डिफाइन है। तो यहाँ पे शपथ किन की कराई जाती है, इनकी कराई जाती है, किनकी, सीएम पीएम की, ठीक है। तो यहाँ पे जब शपथ कराई जाती है तो इनके शपथ और प्रतिज्ञान की बात कहाँ पे की गई भाई, तो शपथ और प्रतिज्ञान की बात कहाँ पे की गई है, आपके शेड्यूल थर्ड में की गई है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे किन किन लोगों के शपथ की बात की गई है, तो जो आपके यूनियन मिनिस्टर होते हैं, जितने भी यूनियन मिनिस्टर्स होंगे, मतलब कि यूनियन मिनिस्टर से आप ये समझिए कि जितने भी आपके संघ के मंत्री होंगे, ठीक है, जो कैबिनेट मंत्री होते हैं, चाहे कोई भी मंत्री हो, वो सारे के सारे यहाँ पे उनके ओथ की बात की गई है। उसके बाद जो भी कैंडिडेट्स फॉर इलेक्शन टू यहाँ पे द पार्लियामेंट, जितने भी कैंडिडेट क्या होते हैं कि पार्लियामेंट में चुन के आते हैं, उनके शपथ की बात की गई है। मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, जो पार्लियामेंट के मेंबर हैं। देन उसके बाद क्या आता है यहाँ पे कि जज of the supreme court, supreme court के जज की भी शपथ कराई जाती है। अब कई बार क्वेश्चन बनता है कि भाई इनकी शपथ कराता कौन है, तो इनके लिए भी मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी अलग से। देखिए ज़्यादा बर्डन पड़ जाता है और इसलिए अलग-अलग से वीडियो बनाया जाएगा ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए, ठीक है। अब उसके बाद क्या आता है कि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के जज की बात की गई कि इनके शपथ की बात, उसके बाद आपका जो अभी मैंने सीएजी की बात की, ठीक है। उसके बाद आपका आता है स्टेट मिनिस्ट्री, मिनिस्टर्स जितने भी हैं आपके, यानी कि राज्य के मंत्री जितने भी हैं, यूनियन मिनिस्टर, स्टेट मिनिस्टर, ठीक है, सबको याद रखना है, यहाँ पे अलग-अलग बिल्कुल भी नहीं जाना है। उसके बाद जो भी आपके elections to the state legislature जो भी होते हैं आपके कैंडिडेट जितने भी हैं उनके शपथ की बात की गई, members of the state legislature की बात की गई। देन उसके बाद आता है कि हाई कोर्ट के जज जो होते हैं उनके लिए भी ओथ की बात की गई है, दैट मीन्स शपथ की बात की गई है अनुसूची तीन में। आई होप कि आपको समझ में आ चुका होगा। तो यहाँ पे जितने भी संवैधानिक पद है सभी व्यक्तियों के शपथ और प्रतिज्ञान की बात कहाँ पे की गई है, तो वो की गई है अनुसूची तीन में। वेतन भत्ते की बात अनुसूची दो में। अब आता है यहाँ पे कि लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे कुछ पदों का मेंशन नहीं किया गया है, ठीक है। तो आपको अलग से ऐड नहीं करने लगे। संवैधानिक पद का मतलब कि आप सारे पदों को ऐड कर लो, कहीं पे आपको राष्ट्रपति, गवर्नर, इनको भी शपथ दिलाई जाती है, लेकिन इनकी बात इसमें कहीं भी नहीं की गई है, ठीक है। इसमें अलग-अलग जो डिफाइन किया गया है तो यहाँ पे नहीं कहा गया है, तो थोड़ा सा आपको इसमें आ, मतलब अपनी आँख कान खुली रखना होगा कि कौन-कौन है, इनको याद रखना आपको, ठीक है। <clears throat> सॉरी, अब आते हैं आगे चौथा जो हमारी अनुसूची है या फोर्थ शेड्यूल, इसमें आप देखोगे कि जो हमारे यहाँ पे चौथी अनुसूची की बात करें तो यानी कि राज्यसभा में स्थानों का प्रतिनिधि आवंटन, ठीक है। जैसे कि देखिए क्या होता है कि जो राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए राज्यसभा में सीटों का आवंटन, सीधे सीधे ये समझिए। तो ये जो बात की गई है ना कि सीट्स कहाँ पे रा, राज्यसभा की बात की गई है, थोड़ा इसको याद रखिएगा कि राज्यसभा और केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। तो दो चीजें याद रखना, लोकसभा की बात यहाँ पे नहीं की गई है, तो इसको भी आपको याद रखना है कि जो चौथी अनुसूची है वो हमारी क्या बात करती है। तो यहाँ पे ये बात किया जाता है कि राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए कहाँ पे, राज्यसभा में, ठीक है। जितने भी आपके यहाँ पे जो हमारे स्टेट हैं, जो हमारी यूनियन टेरिटरी है, यूटी है यानी कि, और ये इसमें यदि आप देखो तो सेंटर की बात तो नहीं आ रही है और लोकसभा में भी नहीं आ रही, राज्यसभा की सीटों की बात की जा रही है आपके फोर्थ शेड्यूल में, ठीक है। देन आता है आपका फाइव। देखिए ये जो छोटी-छोटी मैं बातें बार-बार चार बार दोहरा रही हूँ ना, इसलिए दोहरा रही हूँ कि आपके दिमाग में बिल्कुल बैठ जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं हम यही छोटी-छोटी मिस्टेक्स करते हैं और वही हमारे लिए भारी पड़ जाता है। क्योंकि जो चीज़ें सबसे आ रही हैं कॉमन सी गलती हम क्यों करें यार, हमें नहीं करना चाहिए, ठीक है। कि जो सबसे आ रही है वो हमसे भी आनी चाहिए, लेकिन जो सबसे आ रही है वो हमसे नहीं है, वो गलत बात है। लेकिन जो क्वेश्चन टफ है उन पे फाइट होती है हमारी, ये इजी क्वेश्चन है, ठीक है। और इन पे यदि एक दो बार से ध्यान से रिवाइज किया जाएगा, पढ़ा जाएगा तो इतने टफ नहीं है, तो इसलिए पछताना नहीं, पढ़ना है और अच्छे से पढ़ना है ताकि हमारा सिलेक्शन हो जाए, उसके आगे कुछ नहीं चाहिए। तो इसमें चौथी अनुसूची तक हमने देखा। पांचवी अनुसूची क्या है, फिफ्थ शेड्यूल जो आता है आपका, तो यहाँ पे बात की गई है हमारी पांचवी अनुसूची में जो आता है कि अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन तथा नियंत्रण के बारे में उपबंध। ये पांचवी और छठवीं ना UPSC से लेके अदर एग्जाम तक की फेवरेट अनुसूची है, ये ध्यान रखिएगा कि जो फिफ्थ है और सिक्स्थ है सबके लिए फेवरेट है, बहुत मतलब कि सब इसे प्यार करते हैं तो क्वेश्चन इसे बना ही देते हैं। तो देखो जो पांचवी है, तो यहाँ पे फिफ्थ की यदि मैं बात करूँ, इसमें क्या मैंने बताया कि अनुसूचित क्षेत्रों, ठीक है, तो जो हमारे अनुसूचित क्षेत्र हैं उनके लिए क्या बात की गई है, यानी कि जो शेड्यूल्ड एरिया है आपका, शेड्यूल्ड ट्राइब है, यानी कि इसका जो अभी आप कहते हो ना एस सी एस टी, इनका भी फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। जो अदर बैकवर्ड क्लासेज हैं यानी कि जो ओ बी सी है, ठीक है, ये जिनका शॉर्ट फॉर्म आप बहुत धड़ल्ले से यूज करते हो, S C S T category से आते हैं, जनरल कैटेगरी से आते हैं, ओ बी सी से आते हैं। तो देखो एस टी का मतलब क्या हुआ, आपका शेड्यूल्ड ट्राइब है, एस सी का मतलब क्या हुआ, आपका शेड्यूल्ड कास्ट है, और ओ बी सी का मतलब क्या हुआ, अदर बैकवर्ड क्लासेस है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या हुआ था, पांचवी अनुसूची में किन के लिए बात की गई, एस सी नहीं आ रहा इसमें, इसको भी याद रखिएगा। एस सी का मतलब सुप्रीम कोर्ट मत लगा लीजिएगा, शेड्यूल कास्ट है, ठीक है, यानी कि अनुसूचित जाति है और अनुसूचित जनजाति यानी कि ये होता है शेड्यूल ट्राइब। तो देखिए इसमें क्या हुआ, यहाँ पे सिर्फ बात की जा रही है पांचवी अनुसूची में किसके मतलब कि जो इसका एरिया है वहाँ पे प्रशासन और नियंत्रण का प्रावधान जो किया जाएगा तो वो कहाँ पे किया जाएगा, एडमिनिस्ट्रेशन एंड कंट्रोल। तो इसका कहाँ पे किया जाना है, सिर्फ और सिर्फ शेड्यूल्ड एरिया में या शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए ये बात की गई है पांचवी अनुसूची में। यहाँ पे ये नहीं डिफाइन किया गया, दोनों में अंतर अभी मैं समझाऊंगी आपको और इसका आपको समझ में आ चुका और लिख भी लीजिए। उसके बाद आती है छठवीं अनुसूची। छठवीं अनुसूची में क्या बात की गई, छठवीं अनुसूची में भी कहीं ना कहीं आपको देखिए ये एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जो tribal area in the state of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram, इसमें कुछ पर्टिकुलर स्टेट के नाम दिख रहे हैं आपको, ठीक है। तो ये जो स्टेट के नाम है, ट्राइब एरिया की तो बात कर दी इसने, प्रशासनिक जो यहाँ पे व्यवस्था है और नियंत्रण है उसके भी प्रावधान की बात कर दी, बट यहाँ पे कुछ स्टेट दे दिया। अंतर सिर्फ इतना है कि छठवीं अनुसूची पर्टिकुलर कुछ ही स्टेटों के लिए बनी हुई है, सात पांचवी अनुसूची जो है हर एक स्टेट में रहने वाले शेड्यूल्ड ट्राइब या शेड्यूल्ड एरिया के लिए बनी हुई है। ये बात आपको याद रखना, सिर्फ और सिर्फ किसके लिए, शेड्यूल्ड ट्राइब, दैट मीन्स अनुसूचित, थोड़ी ये हिंदी में भी आप लोग लिख ही लीजिए, जो अनुसूचित आपकी क्या है यहाँ पे जनजाति है, ठीक है, जाति नहीं जनजाति, इसकी बात हम लोग कर रहे हैं। तो इसमें क्या है, यहाँ पे पांचवी और छठवीं में एक बार मैं फिर बोल रही हूँ कि इसमें जितने भी स्टेट आ रहे हैं, जितने भी स्टेट में रहते होंगे एसटी कैटेगरी के लोग, उन सब के लिए बात की गई पांचवी अनुसूची में किसका, जो एडमिनिस्ट्रेशन और कंट्रोल करने की बात। लेकिन छठवीं अनुसूची आपकी शेड्यूल बात करती है ट्राइबल एरिया की ही, लेकिन वो किस में बात करती है, कुछ पर्टिकुलर स्टेट्स में। और यहाँ पे आपको लिए मैं एक ट्रिक बता रही हूँ, और हालांकि ट्रिक से पढ़ना अच्छी बात नहीं है, बट याद रखना है, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अमे मित्र, क्योंकि कई बार स्टेट भी पूछ लेता है, तो ये ट्रिक का मतलब क्या है, आज से हो गया आपका असम, में से हो गया आपका यहाँ पे यदि हम बात करें मेघालय, में से हो गया आपका मिजोरम और त्रा से हो गया आपका त्रिपुरा, ठीक है। चार ही स्टेट आते हैं, अमे मित्र दैट मीन्स असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा, ये आपके आते हैं छठवीं अनुसूची में। किसके लिए, ट्राइबल, ट्राइबल एरिया के लिए बात करते हैं। और यहाँ पे इसी में क्या किया गया था कि थोड़ा सा एक नोट में लिख लीजिए आप लोग, कुछ बातें जो अलग से ऐड करने लायक होती हैं ऐड कर लिया करिए। इसमें क्या हुआ था कि 2005 में गोरखालैंड और दार्जिलिंग पहाड़ी में सम्मिलित किया गया था, ठीक है। जो गोरखालैंड और जो आपकी दार्जिलिंग पहाड़ी है उसमें सम्मिलित किया गया था। तो इसमें किसमें, आपकी छठवीं अनुसूची में, क्योंकि अभी क्या क्या है आपका असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम है, लेकिन जो गोरखालैंड और जो दार्जिलिंग पहाड़ियाँ हैं उनको ही कहीं ना कहीं सम्मिलित इसमें किया गया था, तो इसको भी आप लोग लिख लीजिए, ठीक है। बस इतना याद रखना है। एंड आई होप कि मैं आपको अच्छे तरीके से समझा पा रही हूँ, समझा क्या मैं आपको रटाने की कोशिश कर रही हूँ, ताकि आपके पास कोई एक्सक्यूज ना रहे कि हमने पढ़ा नहीं। हाँ, मतलब पढ़ा है, बना बनता नहीं है। देखिए नोट्स बनाते जाइए और अच्छे तरीके से अपनी प्रिपरेशन को टाइम दीजिए, क्योंकि ये दुनिया सब फर्जी है, बस आप जो करेंगे वही, क्योंकि आपकी मेहनत कोई नहीं देखता, आपका रिजल्ट सब कोई देखते हैं, ठीक है। तो ये किसी को नहीं पता कि आप कितनी मेहनत कर रहे हैं, रात भर जग रहे हैं, दिन भर जग रहे हैं, लेकिन हाँ किसी को ये गलती से पता चल गया ना कि आप प्रिपरेशन कर रहे हैं किसी भी चीज़ की, तो ताने मार मार के आपको जीने नहीं देंगे। क्या हुआ भाई, पेपर देने गए थे, क्या हुआ, मतलब आए रिजल्ट कि नहीं आए? हम पढ़ रहे हैं, हमें हमें दिक्कत नहीं है, लेकिन परिवार वालों को ना, पड़ोसियों को बहुत दिक्कत होती है, रिश्तेदारों को बहुत दिक्कत होती है। इसलिए आपको सबसे बड़ी बात है कि इन सबको साइड में रखिए, मारिए गोली, बस अपना काम करना है कि हमें जो पढ़ना है वो बेहतर तरीके से पढ़ना है, ठीक है। एंड अब हम बात करेंगे सेवन्थ शेड्यूल के, और उससे सेवन से ट्वेल्थ तक कल बात करेंगे। तो क्योंकि आप लोग ना क्या करते हो, वीडियो स्किप कर करके भाग जाते हो, ठीक है, तो मेरे पढ़ाने का कोई मतलब होता नहीं है, इसलिए आप लोग मेरी रिक्वेस्ट है कि एंड तक देखा करिए, और यदि नहीं समझ में आती है चीज़ें तो बिल्कुल आप बेझिझक बोल सकते हैं, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और एक आपके लिए होमवर्क है कि यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं, ठीक है, जो मैंने पढ़ाया है उसे प्लीज़ आप लोग कल याद करके आएंगे, मैं पूछूंगी आपसे क्वेश्चन और आपको यहीं पे आंसर देना होगा। एंड एक बात और कि यहाँ पे पंकज कुमार राव का इसमें आया था कि मैम नाम लिया करिए, अच्छा लगता है। तो देखिए खैर मैं तो नाम ले ही रही हूँ, लेकिन लाइव चैट जो होती है वो हम देख नहीं पाते, वो ऑफ रहता है, ठीक है, इसलिए आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लिया करिए। हाँ, जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यदि आपको सच्ची में नाम अपना यहाँ पे बुलवाना है, सुनना अच्छा लगता है, तो जो भी आपसे क्वेश्चंस किए जाते हैं उनके आप लोग आंसर किया करिए, ठीक है। जब आप आंसर करेंगे तो ऑब्वियस है कि आपका नाम लिया जाएगा। आप कमेंट बॉक्स में, कमेंट चैट में आके आंसर किया करिए, लाइव चैट में नहीं, ताकि हम लोग देख सकें और आपके आंसर का जो क्वेश्चन, मतलब जो आप आंसर कर रहे हैं तो उसको बता भी, बताया भी जा सके हाँ कि हाँ आप पढ़ रहे हो। और अच्छा लगता है ना कि आप आंसर करो और हम पूछ रहे हैं, फिर आपका नाम लिया जाए, क्योंकि हाय हेलो तो सबको ही मतलब क्या है, कुछ ठीक है वो तो ज़रूरी है, लेकिन यदि आप क्वेश्चन का आंसर करेंगे तो और बेहतर होगा और आप सबका नाम ज़रूर लिया जाएगा, ठीक है। क्योंकि आप कमेंट में करते हैं, कमेंट चैट में, तो आपके सारे चैट देखे जाते हैं, पढ़े जाते हैं, तो इसलिए आप बेझिझक कर सकते हैं, इसमें कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। सो ऑल द बेस्ट, आप लोग पढ़ते रहिए एंड गुड डे, मिलते हैं फिर।